हलो दोस्तो रियल फार्मर फैमली यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत सवागता है दोस्तो आज जो गटना आपको बताने जा रहा हूँ ये गटना सुन कर आप सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि हमारे एक पलक की भी कोई गारंटी नहीं है कि अब हम ये कर रहे है तो अगले पल हमारे साथ क्या होगा हाँ दोस्तो अटेवा गाउं के एक प्रिवार का बेटा दुल्ला बनने की त्यारियां कर रहा था लगबग सभी त्यारियां पूरी हो चुकी थी गर है जो मेहमानों से ब्रातियों से बरा हुआ था सभी परिवार के इस देश्य करता है फिर अंगर में लगी हुई खुर्शी के ऊपर आकर बेढ जाता है कपड़े पहनता है कपड़े पहने के पाते जैसे ही सभी त्यायां पूरी हो चुकी थी बस अब सहरा से जने बाला था उसी समय कमल के हाट अटेक का दोरा पर जाता है ब्रात के लिए आए हुए आटेक का दोरा पर चुका है उसे जल्दी सी आनन फानन के अंदर होस्पीटल के अंदर ले जाया गया जहां जाते ही डॉक्टरों ने उसे मर्द गोशित कर दिया अब दोस्तों जिस बेटे की साधी थी वो अब मर्द चुका था और लास लेकर अब कौन इतनी हिमत करेगा कि उस आंगन में ले जाकर इसकी लास रख दी जाये परन्तु फिर बहुत ज्यादा इमत करके दिल कड़ा करके क्योंकि ये करना भी था जो साथ के हुए लोग थे वो कमल की लास को लेकर आ जाते हैं जहां डेड़ गंटे पहले कमल दुला बन रहा था अब उसी जगह कमल क की लास लेकर रख दी जाती है ये सब सुनकर माबाप की आँखों के आगे अंदेरा ठा गया और सबाबिक बात है दोस्तों जिस घर के अंदर इतनी जारा कुशियां हो ऐसे सोचा जारा हो कि अब हमारा बेटा दुला बन रहा है माबाप पे ये सपने सजोई बैठे थे कि ह हमारे बेटे के सर के उपर हम सहरा देखेंगे और अब उसी बेटे की लास रूस के अंगन में रखी हुई थी तो आप सोचिए उस माबाप पर क्या बीतेगी माबाप का रोरो कर बुरा हाल है चार-पांस दिन की ये गटना हो चुकी है फिर भी जो मा है होस में नहीं आ रह है और जिस लड़की के साथ जो दुलन बनी हुई लड़की बेटी थी इंतजार कर रही थी कि आज मेरा दुला आएगा और हमारी आसाधी है उसके सपने भी पल भर में चकना चूरो गए क्या सपने देखे थे और क्या हो गया वो तो अब तक है उसने तो दुले का चेहरा भी नहीं देखा था परंतु फिर भी उसके उपर यह कलंक लग गया और खासकर यह बाते भी ओरते ही उठाएगी ओरते ही कहेगी कि यह लड़की ही मनूस है जो साथी के दिन ऐसा हो गया अलांकि हमें पता है उस लड़की के हाथ में कुछ नहीं था वो तो आप सपने सजो मेरी यह तेरा यह मेरा परंतु हमें एक पन का वरोसा नहीं हो ताकि अगले पर हमारे साथ होगा क्या और जो ओरते हैं खासकर मैं उन ओरतों को कहना चाहता हूं जो ओरते बिना सोचे समझे किसी के बारे में ऐसी बाते बोल देती है कि यह मनूस थी इसके कारणी यह हो गया उनको मैं कहतना चाहता हूँ यदि उस जगह आपकी बेटी हो तो क्या आप ऐसा कहेंगी तो जो भी किसी के बारे में बोलो तो समझ के बोला करो और दोस्तों जिसका इकलोता बेटा जिनका इकलोता बेटा और बिल्कुल है साधी वाले दिन जिसके साथ इतनी बड़ी गटना गट जाती है उस माबाप में कोई बाकी नहीं रहती जिसका हम अनुमान भी नहीं लगा सकते साइद है कि आज उनके उपर क्या बीत रही है और आगे भी उनके उपर क्या बीते ही ऐसा तो किसी बेरी दुष्मन के साथ भी ना हो जो ये गटना गटी है बेटा है जो बुडे माबाप का साहरा होता है और जो बेटा साधी वाले दिन ही माबाप को छोड़ कर चला जाए उस माबाप पर क्या बीती है इसका अंदाजा साध ही हम कभी लगा पाएं दोस्तों इस गटना की मैंने वीडियो देखी थी एक है उसके निच्छे जो कॉमेंट है वो कॉमेंट पड़े थे उन कॉमेंट के अंदर किसी ने लिख रखा था कि जो लड़की है उस लड़की की जो जनम है वो साई समय में नहीं हुआ तब मैं कह रहा हूँ यह बातें ज़्यादा कर खासकर और पर आसी बातें करती है मनूस कहना यह नहीं हुआ वो नहीं हुआ तो पले जुन से हाट जोड़ कर बिनती है किसी के साथ भी ऐसा हो जाए तो उसके बारे में ऐसा गल्द मत भोलिए इन्हीं सब बातों के साथ आप सब को राम राम नमस्कार मिलते हैं अगले वीडियो में